हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम सीखेंगे कि लहंगे का measurement कैसे करते हैं। ये लकीर एक कमर का है और आप देख सकते हैं ये लहंगे का डिज़ाइन हम निकाल रहे हैं, ठीक है। आज हम सीखेंगे इसका कैलकुलेट कैसे करते हैं भाई। चलिए ठीक है, मान लीजिए कमर है तीस, ठीक है, हमें नीचे घेरा कितना रखना है, तो अराउंड तीन मीटर हमें रखना है मान लीजिए, ठीक है। तो इसे कैलकुलेट कैसे करेंगे, अब हमें ये सोचना है कि हम कितनी कलियों का बनाएंगे, ठीक है। सबसे पहले कोई ज़रूरी नहीं कि जब मैं, मैं जितना बनाऊं उतना आप भी रखें, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको बताते हैं किस तरीके से रखना है। मान लीजिए कमर है तीस, ठीक है, और इसे हम दस कली रखने वाले हैं, ये देखिए, तो इसे दस से डिवाइड देंगे, ठीक है। दस से जब डिवाइड देंगे तो तीन आएगा, यानी तीस इंच को हम दस भाग दिए हैं, तो यानी एक एक कली की चौड़ाई जो है वो तीन तीन इंच की आएगी। ये देखिए पाँच, ठीक है, और दो तीन चार पाँच, और पीछे की साइड पाँच, यानी अराउंड दस कली हमने बोला था। ये देखिए दस, ठीक है, टोटली दस हो गया। चलिए समझाने के लिए एक लकीर दे देते हैं यहाँ पे ऐसे करके। यह लकीर थोड़ी चौड़ी पतली हो गई, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ये पाँच दूनी दस ही है, ये तीन तीन इंच की ये कमर है, ठीक है। अब हम नीचे का कैलकुलेट किस तरीके करेंगे, ठीक है। अब तीन मीटर है नीचे, तो तीन मीटर इक्वल टू सौ, यानी तीन सौ सेंटीमीटर, ठीक है। ये तो तीन सौ सेंटीमीटर होगा ना, ठीक है। ये देखिए तीन सौ सेंटीमीटर हो जाएगा ये, ठीक है। इसे हम सीएम में कन्वर्ट कर दिए हैं तीन मीटर को। अब इसे हम दस कलियों में डिवाइड करेंगे, ये देखिए, तो तीस सेंटीमीटर ये एक कली के नीचे की चौड़ाई होगी। याद रखिए सेंटीमीटर में है, तीस इंच मत कीजिएगा, तीस सेंटीमीटर। तो दस कली हम लगाएंगे तो तीन मीटर हो जाएगा, ठीक है। घेरा हम इसी तरीके से मापते हैं। चलिए आपको समझाने के लिए हमने ये वीडियो बनाया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। ये देखिए हो चुका है। और हम एक और साइज लेंगे, ठीक है। उससे पहले हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर लंबाई का कोई मैटर नहीं है। लंबाई आप जितना रखना चाहते हैं, यानी 40 लंबाई है तो आप आराम से 40 यहाँ पे काट दीजिए, दोनों साइड मार्जिन काट दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे कोई कैलकुलेट नहीं करना है लंबाई के लिए, ठीक है। अब हम एक और साइज लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे लेते हैं हम मान लीजिए 34, ठीक है, और इसे हम कर देते हैं 4 मीटर। बस आपको ध्यान रखना है कि जितने भी आप कली के बनाने वाले हैं उसे उतने से डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब ये कैलकुलेट थोड़ा अटपटा सा आएगा, ठीक है। 34 डिवाइडेड 12 कली का हम रखने वाले हैं, ठीक है। कलियाँ भी हमने बढ़ा दी, 12 हो गई, और ये 400 डिवाइडेड 12। समझ में आ रहा है आपको? हिसाब थोड़ा टेढ़ा है तो चलिए कैलकुलेट का सहारा लेते हैं। ये देखिए कैलकुलेट आ चुका सामने। अब यहाँ पे हमने 400 टाइप किया और देखिए 12 से हम जब डिवाइड करेंगे इसे तो क्या रिजल्ट निकल के आता है, ये देखिए तैंतीस पॉइंट थ्री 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 थ्री। तो इसे भी हम इंची टेप में आपको बताते हैं ये किस तरीके से आएगा। और ये देखिए 34 डिवाइडेड 12, ठीक है, इसका आ चुका है 2.833। तो चलिए इंची टेप में देख लीजिए किस तरीके से दिखेगा, ठीक है। ये देखिए ये रहा तैंतीस सेंटीमीटर पॉइंट थ्री थ्री, याद रखिएगा सेंटीमीटर में वो दिखेगा, और ये 2.8 है तो ये इंच में है, तो हम इसे इंच में नापेंगे, सेंटीमीटर में नहीं, ठीक है। ये देखिए हम इंच में, ठीक है, तो ये टो यानी 2.8, ठीक है, 3 पहुंचने से थोड़ा सा कम, ठीक है, यानी एक कली की चौड़ाई इतनी होगी। ध्यान से रखिएगा, आप जब इतनी चौड़ाई काटिएगा और उसमें मार्जिन भी जोड़ देना है, यानी अगर हाफ इंच आपको दबाव लेना है तो दोनों साइड हाफ हाफ इंच छोड़ दीजिए और वो कली कट जाएगी, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत तरीके से ये हिसाब लग चुका है दोस्तों। ये वीडियो में आपको कुछ समझ में नहीं आया तो हमें कमेंट करें, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, दूसरों को भी सीखने का मौका दें इसलिए शेयर करें।
ठीक है, देख सकते हैं आप, यही हिसाब है और ये बहुत ही आसान है दोस्तों। अगर ये आपने समझ गया तो किसी भी साइज़ का, किसी मेजरमेंट का आपको काटने में कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, देख सकते हैं आप, बहुत ही आसानी से कैलकुलेट हो चुका है। तो इसी तरीके से वीडियो अच्छे अच्छे मैं लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।